पुलिस ने हत्या के मामले का परदाफाश किया है और पुलिस ने दोन लोगों को भी हिरासत में लिया है। ये दोनों आरोपी पिता पुत्र हैं, 18 फरवरी को नाले के पास संदिक दवस्था में सीताराम नाम के व्यक्ति का शब मिला था। मौके पर मौजूद साक्ष के आधार पर पुलिस ने हत्या की आशंका जताते हुए जाच शुरू की पुलिस के मताबिक मृतक ने महिला से अवैद संबंध थे और इसी बात से नाराज महिला के पुत्र और उसके पती ने सीताराम को मौत के घाट उतार दिया। हम लोगों ने मुक्विस उसने के अधार पर पकड़ा और सगंता से और गहराई से पुस्ताच हिया तो उसने हत्या करना स्विकार किया। हत्या का कारण यह था कि उस महिलास उसकी मां से संबंध है उसे मिर्टक किये। गटना वाली रात जो है वह रात सारे बारे वजह उसे चेलोफोन पर बात करके मुबाइल द्वारा बात करके वह से मिलने घर आ गया था। और जब वह कुट्टे भुके तो वह लड़का जग रहा था दिलिप नामक वह उसने देख लिया था और उसने उसको पत्थर मारा और जब भागा है उसके बाद से कुलारी मार के उसकी हत्या कर दी हत्या कर दी हत्या कर दी बाद उसने पिता के साथ उस लास को वहां से करी देड़ किलुमेटर दूर लाजा के नहर के किनारे जोड़ा है